चटी तकनीक है बेत की छड़ी द्वारा बेत की छड़ी को प्रयोग करने की स्थिति एवं आवश्यक सामार अगर बच्चा बोलवेल के तल तक पहुँच गया है बच्चा चाहे होश में हैं या बेहोश हम ये दादा जी की छड़ी द्वारा भी बच्चे को आसानी से निकाल सकते हैं ये हर गाओं में मिल जाएगी ये बैंत की बनी होती है सबसे पहले हमने इस छड़ी को हलका सा गरम करके बैंड कर दिया है जिससे बच्चे को उठाने में इसका साहता मिलती है इस चड़ी के साथ साथ एक PVC का पाइप है ये और PVC शीट का बना है ये पाइप बोर्वेल के व्यास से एक इंच कम व्यास का होना चाहिए केवल इन दोनों के प्रयोक से ही हम बोर्वेल में फसे बच्चे को निकाल सकते हैं बेद की चड़ी की मजबूती जांचने के लिए बेद की चड़ी को लटकाएं और कोई कपड़ा या फोम रख कर किसी छोटे बच्चे को बैठा कर मजबूती की जांच कर सकते हैं सबसे पहले 3 फिट उचे परिवर्टन शील व्यास के PVC पाइप का व्यास बोर्वेल के व्यास से एक इंच कम सेट कर उसको एक पतली डोरी से बोर्वेल के अंदर उपरी सिरे के पास ही लटका कर छोड़ देते हैं लंबे जे हुक को उर्धवादर स्थिती में लटका कर टॉच या CCTV से देखकर धीरे धीरे बोर्वेल के अंदर बच्चे के पैरों के पास तक पहुँचाएं अब बहुत ध्यान से देखते हुए जे हुक को नभी डिग्री घुमा कर उसके निचले हिस्से को बच्चे के दोनु पैरों के बीच ले जाएं आप स्वेम बच्चे को जे हुक के निचले हिस्से के ऊपर बिठा दें बच्चे की सुरक्षा के लिए उप्युक्त व्यास का 30 इंच उचा पीवी सी का पाइप लेंगे और इस पाइप को पतली डोरी के माध्यम से जे हुक के लंबे पाइप में पहनाते हुए बच्चे तक इतना लटकाएंगे की पाइप बच्चे को पूरा कवर कर लें सीसी टीवी या टॉर्च से देखकर पूरी तरह निश्चत होने पर लंबे जे हुक और पीवी सी पाइप को उपर की तरफ बिना जटका दिये आराम से धीरे-धीरे खीचे जे हुक पर बैठा हुआ बोर्बल में फसा बच्चा भी साथ साथ उपर निकल आएगा